तो दोस्तों, काफी सारे लोगों का सवाल इस वक्त मेरे पास आ रहा था कि मैं कौन से शेयर्स में इन्वेस्ट कर रहा हूं। हर वीक मैं आपको कुछ शेयर्स पे बात करता हूं जो अच्छे खासे डिस्काउंट पे अवेलेबल होते हैं। अब उनमें से मैं किन stocks में इन्वेस्ट कर रहा हूं उस इस वीडियो में हम उस बारे में बात करेंगे। अब इससे पहले मैं आपको एक स्ट्रेटेजी अपनी बता देता हूं कि मैं कैसे इन्वेस्ट कर रहा हूं। ऐसा नहीं है कि मैं एक साथ सारा पैसा किसी भी शेयर में इन्वेस्ट कर रहा हूं, धीरे धीरे मंथली बेसिस पे मैं इन शेयर्स में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं। और ये सारे शेयर्स मैंने किसी ना किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपके साथ डिस्कस किए हुए हैं। तो चलते हैं क्विकली, मैं आपको बता देता हूं कौन-कौन से शेयर्स में मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं इस वक्त। इनमें मैं अभी इस वक्त करंटली बाइंग कर रहा हूं और क्या लॉजिक है उसका, उस पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले कोटक महिंद्रा बैंक, तो मैंने कई बार इस पे बात की है। तो कंपनी में एक अच्छा खासा डिस्काउंट यहां पर आया हुआ है। अगर आप देखेंगे लगभग अपने तीन साल के लेवल्स के नीचे के आसपास ये शेयर चल रहा है और 1700 के लेवल्स पे एक अच्छा खासा सपोर्ट इसके शेयर पे है। फंडामेंटल्स पे हम इस वीडियो में बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये सारे शेयर्स काफी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। हमने कई बार फंडामेंटल्स पे इन शेयर्स पे बात की है। तो पहला शेयर है कोटक महिंद्रा बैंक। आप देखेंगे हाईएस्ट एवर रेवेन्यूज इस वक्त इसके हैं, हाईएस्ट एवर सेल्स इस वक्त इसकी है, प्रॉफिट्स इसके हैं और उसके बाद भी शेयर में गिरावट है। लगभग एक साल में नेगेटिव चार परसेंट है, पांच और तीन साल में भी कुछ खास रिटर्न्स नहीं दिए इस शेयर ने। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये शेयर अच्छा रिटर्न्स नहीं देगा। और मुझे लगता है कि ऐसे ही मौके होते हैं जब फंडामेंटली अच्छी कंपनीज में एक अच्छे खासे डिस्काउंट पे अवेलेबल है, पूरी मार्केट में कोई इन शेयर्स पे बात नहीं कर रहा है, चुपचाप धीरे-धीरे इन शेयर्स में थोड़ा-थोड़ा पैसा लगाने का मेरे हिसाब से ये अच्छा मौका होता है। तो इसलिए पहला स्टॉक जिसमें मैं इन्वेस्ट इस वक्त करके चल रहा हूं वो है कोटक महिंद्रा बैंक। दूसरा शेयर आ जाता है एचडीएफसी बैंक का। तो एचडीएफसी बैंक में भी दो चीजें यहां पर सिमिलर यहां पर आ जाती है। एक तो शेयर अपने सपोर्ट लेवल 1500, 1400, 1500 का जो इसका एक सपोर्ट लेवल है इसके पास है, इससे नीचे जाता है तो ये शेयर 1350 का नेक्स्ट सपोर्ट लेवल आता है। लेकिन ये 1500 का एक लेवल है जहां पर थोड़ी-थोड़ी इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर देनी चाहिए थी मेरे हिसाब से, इसलिए मैंने इसमें अभी थोड़ा सा पैसा इस वक्त 1500 के लेवल्स पे इन्वेस्ट किया। अगेन यहां पर भी वही चीजें आपको देखने को मिलेगी, शेयर अपने highest ever revenue, highest ever profits के आसपास अपना कर, खड़ा है। एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल में कुछ खास रिटर्न्स नहीं दिया है। इसका मतलब क्या होता है कि शेयर में वैल्यूएशंस के पर्सपेक्टिव से शेयर सस्ता होता हुआ नजर आ रहा है। तो ये शेयर भी उसी कैटेगरी में इस वक्त जाते हुए नजर आ रहा है, इसलिए धीरे-धीरे मैं इस शेयर में भी थोड़ा बहुत पैसा हर महीने इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहा हूं। जब जब शेयर 1500, 1450 इन लेवल्स पे आ रहा है, थोड़ा-थोड़ा पैसा मैं इस शेयर में भी यहां पर इन्वेस्ट करते हुए चल रहा हूं। अब बैंकिंग सेक्टर में ये दो जो लार्ज कैप stocks हैं ये बिल्कुल भी परफॉर्म इस वक्त नहीं कर रहे हैं, तो कंसोलिडेशन मोड में है, इसलिए कंसोलिडेट करके इस वक्त मैं इन शेयर्स में चल रहा हूं।
इसके अलावा केमिकल सेक्टर का एक शेयर है दीपक नाइट्राइट, इसमें भी मैं इस वक्त इन्वेस्ट कर रहा हूं। तो अगर आप यहां पर भी देखेंगे तीन साल में कुछ खास रिटर्न्स नहीं आई है। अब यहां पर रीजन बैंकिंग सेक्टर वाला रीजन नहीं है, यहां पर प्योरली रीजन है कि केमिकल सेक्टर ही परफॉर्म नहीं कर रहा है, उसका इंपैक्ट इसके शेयर पे आ रहा है। ओवरऑल कंपनी अच्छी है, लेकिन केमिकल सेक्टर हो सकता है आने वाले छह महीने साल भर तक और भी परफॉर्म ना करे, तो इसलिए मैं जल्दबाजी में इस वक्त दीपक नाइट्राइट में इन्वेस्ट नहीं कर रहा हूं। आप यहां पर देखेंगे जब जब इसका शेयर यहां पर 1900 के लेवल्स पे आ रहा है तब तब मैं इस शेयर में थोड़ा बहुत पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं। ऊपर जा रहा है तो मैं कोई जल्दबाजी में इस शेयर में इस वक्त इन्वेस्ट नहीं करके चल रहा हूं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे एक अच्छा मल्टी बैगर शेयर रहा है, 10 साल, 5 साल, 3 साल हर पीरियड में एक जबरदस्त रिटर्न्स दी है, लेकिन पिछले दो साल में कंसोलिडेशन फेज में है, तो मुझे लगता है थोड़ा-थोड़ा करके इस शेयर में जब जब गिरावट आए तो थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करने में कोई बुराई नजर नहीं आती है, तो इसलिए मैं इस कंपनी में थोड़ा बहुत पैसा इस वक्त इन्वेस्ट करके चल रहा हूं। तो मतलब शेयर के लेवल्स पे डिपेंड करता है, शेयर ये सारे मैं जिस पे भी बात कर रहा हूं उनमें मैं इन्वेस्ट कर रहा हूं। जब जब गिरावट आती है उस टाइम पे शेयर्स में रैली आती है तो मैं उस टाइम पे कुछ भी इन शेयर्स में नहीं कर रहा हूं। इसके बाद तीन शेयर्स हैं जो थोड़ा सा रिस्की कैटेगरी में है, लेकिन इन्होंने मुझे इस वक्त अच्छी रिटर्न्स दी हुई है और मैं मुझे लगता है कि आने वाले तीन से पांच साल में ये जो तीन शेयर्स हैं ये यहां से भी अच्छी रिटर्न्स देंगे। तो पहला शेयर है फाइव पैसा कैपिटल। तो अगर आप इस शेयर की बात करेंगे तो मुझे लगता है कि ये एक स्मॉल कैप शेयर है जहां पर पोटेंशियल अभी काफी अच्छी है, ब्रोकरेज फर्म है ये, तो यहां पर जैसे हमने एंजल वन में देखा है एक अच्छी उछाल देखने को मिली है, एंजल वन में एक अच्छी ग्रोथ आई है, वैसे मुझे लगता है कि इस शेयर में भी आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ आएगी। यहां पर भी अगर आप देखेंगे हाईएस्ट एवर प्रॉफिट्स पे इस वक्त ये शेयर अपना खड़ा है। यहां पर आप देखेंगे 51 करोड़ के प्रॉफिट्स इसके हैं। ओवरऑल पांच साल तीन साल में अच्छी ग्रोथ प्रॉफिट में और सेल्स में यहां पर देखने को मिली है। तो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में एक अच्छी पोटेंशियल है इस शेयर में भी कि अच्छी ग्रोथ यहां से इस शेयर में देखने को मिलेगी। तो इसीलिए इस शेयर में मैं अभी थोड़ा-थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करके चल रहा हूं। हालांकि शेयर अपने लगभग ऑल टाइम हाई के आसपास ही है। अगर हम यहां पर देखते हैं तीन साल का अगर पीरियड देखते हैं तो लगभग ऑल टाइम हाई इसका साढ़े पांच सौ के आसपास रहा है, अभी चार सौ तीस रुपए के आसपास ये शेयर चल रहा है। तो 400 के लेवल्स पे जब भी ये शेयर आ रहा है थोड़ा बहुत पैसा मैं इस शेयर में भी यहाँ पर इन्वेस्ट करके चल रहा हूँ। इसके अलावा इंडिगो पेंट्स, मैंने कई बार इस शेयर पे बात की है, जब इसका शेयर हजार रुपए पे था तब भी हमने इन्वेस्ट किया था इस शेयर में। अब अभी भी ये शेयर अपनी पोटेंशियल से काफी ज्यादा नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर इसकी स्टॉक की प्राइस टू अर्निंग देखेंगे हम 48 के आसपास है, इंडस्ट्री की प्राइस टू अर्निंग 57 के आसपास है। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से, तीन से पांच साल के पर्सपेक्टिव से ये शेयर अच्छी रिटर्न्स यहां से आने वाले टाइम में दे सकता है। तो इसीलिए इस शेयर में मैं यहां पर इन्वेस्ट करके चल रहा हूं। यहां पर आप देखेंगे लगभग पिछले चार पांच महीने से कंसोलिडेशन फेज में है। इससे पहले गिरावट आ रही थी लगातार, तो हजार रुपए पे यहाँ पर हमने इन्वेस्ट किया था। काफी उस टाइम पे मैंने वीडियोस बना के आपसे भी बात की थी। अब मैंने हजार रुपए पे इन्वेस्ट किया था, उसके बाद ये शेयर कंसोलिडेट हो रहा है। तो चौदह सौ के लेवल्स पे जब भी ये शेयर आ रहा है तो मैं थोड़ा बहुत इस शेयर में भी पैसा इन्वेस्ट करके चल रहा हूँ। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे अच्छी कंसोलिडेशन है, प्रॉफिट देखेंगे हाईएस्ट एवर है, सेल्स आप देखेंगे हाईएस्ट एवर इस वक्त है इसकी, और एक अच्छी जबरदस्त प्रॉफिट की और सेल्स की ग्रोथ इसने पिछले पाँच, दस, तीन साल जिस भी पीरियड में आप देखेंगे यहाँ पर दिखाई है। तो एक फंडामेंटली अच्छी कंपनी मुझे ये नजर आती है, हमेशा से हम लोग बात करते आए हैं। और पेंट सेक्टर में मैं इसी कंपनी में इस वक्त इन्वेस्ट करके चल रहा हूँ। एशियन पेंट्स, बर्जर पेंट्स की जगह इंडिगो पेंट्स में मैं थोड़ा सा स्लाइटली ज्यादा रिस्क लेकर इस कंपनी में पैसा अपना इन्वेस्ट कर रहा हूँ। और आखिरी कंपनी जिसपे हम बात कर रहे हैं, जिसमें मैं इस वक्त थोड़ा थोड़ा करके पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ, वो है जोमेटो। जोमेटो का शेयर आपको याद होगा जब 40-50 रुपए पे था तब मैंने लगातार इस शेयर में बात की थी कि ये एक मल्टी बैगर शेयर बन सकता है, और प-, 50 रुपए से 100 रुपए की जर्नी इसने ऑलरेडी क्रॉस कर ली है। अब मुझे ये पोटेंशियल यहाँ पर नजर आती है कि जो वर्ल्ड कप अभी इंडिया में चल रहा है और ओडीआईज का जो वर्ल्ड कप चल रहा है उसका डायरेक्ट बेनिफिशियरी जोमेटो होने वाला है। और इसकी जो सेल्स है, जो क्वार्टर दिसंबर के क्वार्टर की सेल्स की फिगर होगी वो आप देखेंगे एक अच्छी ग्रोथ वहां पर आपको देखने को मिलेगी। और इसी उम्मीद में मैं इस शेयर में अभी लगातार इन्वेस्ट कर रहा हूं। और मुझे लगता है कि जो लोकल रेस्टोरेंट्स हैं, मेट्रो सिटीज हैं, वहां पर बहुत ज्यादा इनकी जो जोमेटो पे डिपेंडेंस है उनकी बनी हुई है। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में 3 से 5 साल में भी इस शेयर में एक अच्छी खासी रिटर्न्स मेरे को देखने को मिल सकती है। तो इसीलिए जोमेटो में भी मैं लगातार 50 रुपए से थोड़ा-थोड़ा इन्वेस्ट करके चल रहा हूँ। 100 रुपए पे भी थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट मैंने की थी। तो ये शेयर भी मुझे लगता है कि पोटेंशियली एक अच्छी रिटर्न्स दे सकता है। तो दोस्तों ये कुछ शेयर्स हैं जिसमें मैं इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मार्केट में इन्वेस्ट करके चल रहा हूं। अब ये मैं, जैसे मैंने आपको बोला, इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा जब भी लेवल्स मैंने डिसाइड किए हुए हैं, जो मैं आपसे भी डिस्कस करता रहता हूं, जब भी उन लेवल्स पे ये शेयर आ रहे हैं मैं इस वक्त इन शेयर्स में इन्वेस्ट करके चल रहा हूं। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो में हेल्प मिलेगी। अगर आप लोग भी किसी और पर्टिकुलर शेयर पे डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा सेपरेट वीडियो शेयर पे बनाने की। उम्मीद करता हूं आपको हेल्प मिलेगी। धन्यवाद।